Proverb motivation class two, ये नथिंग इज़ परमानेंट। पहला प्रोवर्ब जो है नथिंग इज़ परमानेंट, मतलब क्या है? कुछ भी मुस्तकबिल नहीं है, यानी कुछ भी परमानेंट नहीं है। कौन सी भी चीज़ अपनी होती है ना, वो परमानेंट नहीं होती, कभी ना भी कभी ना कभी कुछ ना कुछ हो सकता है, इसका अर्थ ये है। सेकंड जो है, when you talk you are only repeating what you already know, but if you listen you may learn something new. मतलब ये इसका प्रभाव का समझाने का मतलब ये है, जब आप केवल बोलते हैं तो आप वही दोहरा रहे हैं जो आप पहले से जानते हैं, लेकिन यदि आप सुनते हैं तो आप कुछ नया सीख सकते हैं। अगर हम दूसरी अंदाज में लिए तो इसका मतलब ये होता, जो आप सिर्फ बात करते हैं तो आप वही बात दोहराते हैं जो आप पहले से जानते हैं, लेकिन अगर आप सुनते हैं तो आप कुछ नया सीख सकते हैं। तीसरा जो है, people will notice the change in your your attitude towards them but won't notice their behaviour that made you change. इसका मतलब क्या है? लोग उनके प्रति आपके रवैये में बदलाव को नोटिस करेंगे, लेकिन उनके व्यवहार पर नहीं ध्यान देंगे जिसने आपको बदल दिया। यानी इसको दूसरे अंदाज में भी अपन समझ सकते हैं, लोग उनके बारे में आपके रवैये को तब्दीली महसूस करेंगे, लेकिन उनके रवैये को नहीं देखेंगे जिसने आपको तब्दील कर दिया।
ये जो है चौथा proverb जो है, the truth is still the truth. The truth is still the truth even if no one believes it. A lie is a lie even if everyone believes it. इसका मतलब ये है कि सत्य, सत्य जो है अभी भी सत्य है, भले ही कोई उस पर विश्वास ना करे। झूठ एक झूठ एक झूठ है, भले ही हर कोई इस पर विश्वास करे। अगर दूसरे इसमें अंदाज में लिए गए तो ये जो है ऐसा भी बता सकते हैं, सच अभी सच है, चाहे कोई इस पर यकीन ना करे। झूठ झूठ है, चाहे हर कोई उस पर यकीन करे। यानी दूसरा नेक्स्ट जो है, success doesn't come from what you do occasionally, occasionally but what you do consistently. इसका मतलब क्या, आप कभी-कभी जो करते हैं उसे सफलता नहीं मिलती है, लेकिन आप लगातार क्या करते हैं उस पर कामयाबी मिल सकती है। अब दूसरे अंदाज में भी अपन इसको बता सकते हैं कि कामयाबी उसे नहीं आती जो आप कभी कभार करते हैं, लेकिन जो आप मुसलसल करते हैं तभी कामयाबी आने का मौका है। Every day we hear is an opinion, not a fact. जो इसका मतलब ये है कि हर रोज़ हम सुनते हैं एक राय है, तथ्य नहीं। जो इसका अपन दूसरे अंदाज में लिए तो रोज़ाना जो हम सुनते हैं वो राय है, हकीकत नहीं है। मतलब नेक्स्ट सेंटेंस जो है, don't burn your opportunities for a temporary temporary comfort. इसका मतलब हिंदी में अगर लिए गए तो अस्थाई आराम के लिए अपने अवसरों को ना जलाएं। आर इसका दूसरे अंदाज में अगर लिए, आर्जी सुकून के लिए अपने मवाक़े को ज़ाया ना करें। ये दूसरा जो proverb है, worrying doesn't take tomorrow's troubles, it takes away today's peace. इसका अगर अपन मीनिंग लिए तो चिंता करने से कल की परेशानियां नहीं होती, ये आज की शांति को छीन लेती है। और एक इसमें भी आप समझने के लिए अगर लिया गया, फिक्र करना कल की परेशानियां दूर नहीं करता है, आज का सुकून छीन लेता है। ये do good for others, it will come back in unexpected way. ठीक है, इसका जो है दूसरों का भला करो, यह अप्रत्याशित तरीके से वापस आएगा। दूसरों के लिए अच्छा करो, यह गैर तरीके से वापस आएगा। अगर इसका अगर आप अर्थ समझे या आपको ये अच्छा लगा तो इस चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कीजिए।